राधे कृष्ण फ्रेंड्स, मेरे इस चैनल YashChetna में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। फ्रेंड्स, <clears throat> इंसान धरती पे जन्म लेता है, थोड़ा सा बड़ा होता है, थोड़ा सा और बड़ा होता है, बच्चा होता है, फिर बच्चे से यंग एज में आता है और जब यंग एज भी ख़त्म होने लगती है तो बुढ़ापा आ जाता है। अब बुढ़ापा तो सबको आना ही है, मुझे भी आ रहा है, आ चुका है, कुछ भी मान सकते हैं। तो ये जो बुढ़ापा है ये शारीरिक है। मानसिक बुढ़ापा, मानसिक बुढ़ापा आप कैसे, आप कैसे देखेंगे कि आप मानसिक तौर पर भी बूढ़े हो गए हैं क्या? आज मैं इसके लिए आपके लिए कुछ टिप्स लेकर आई हूँ फ्रेंड्स। देखिए, मानसिक बुढ़ापा आया है, है नहीं, इसको जानने के लिए सबसे पहली बात, जब आपका मन ये नहीं करता आप अपने फ्रेंड्स को अपने घर पर बुलाएं। जब आपके अंदर एक फीलिंग आ जाती है, अरे रहने तो मैं नहीं बुलाता घर पे किसी फ्रेंड व्रेंड को, या मैं नहीं बुलाती अपनी फ्रेंड्स को अपने घर पर, तो मान लीजिए आपने <laughs> बुढ़ापे की तरफ पहला कदम बढ़ा दिया है। फिर दूसरी, आप जहाँ भी रहते हैं करते हैं, आसपास बच्चे होते हैं, वो बच्चे मस्ती करने लग जाते हैं। अब वो बेचारे आपस में खेल कूद रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, बट नो, आपको तो गुस्सा चढ़ा, आपको लग रहा है क्या शोर मचा के रखा हुआ है, आपने उनको बेचारों को डांट लगा दिया बिना बात के। तो फ्रेंड्स, ये आपका दूसरा कदम है कि आप बुढ़ापे की तरफ बढ़ रहे हैं। पड़ोसन की जगह पत्नी पर ज़्यादा प्यार आने लगे तो समझ लीजिए <laughs> आप बूढ़े हो गए हैं, क्योंकि बुढ़ापे में पत्नी ही सबसे बड़ी दोस्त होती है और सहायक होती है। इसलिए यदि आपको अपनी पत्नी पर ज़्यादा प्यार आने लगता है पड़ोसन से, तो मान लीजिए आप बूढ़े हो गए हैं। धमाल मस्ती वाली फिल्में आपको अच्छी नहीं लग रही, आप उसको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, इस फिल्म में ऐसे क्या दिखा रहे हैं, एह देखो फिल्म में किस तरीके से कर रहे हैं हीरो हीरोइन, ऐसे करना चाहिए क्या, सोसाइटी के लिए ख़राब रहेगा ना, वगैरह वगैरह। जब आप इस तरीके के अपनी टिप्पणियाँ देने लगते हैं और आप डिसलाइक करने लगते हैं, एक कदम और बढ़ गया आपका बुढ़ापे की तरफ। फिर फ्रेंड्स, जैसे कि आपके फ्रेंड्स की महफिल जमी हुई है या आपके बच्चों के फ्रेंड्स की महफिल जमी हुई है और उसके बीच में आपने जाकर अपना, अपनी कोई राय दे दी, अपना कोई मशवरा दे दिया, देखो आप लोगों को ऐसा करना चाहिए, ऐसा करोगे तो ये होगा, देखो आपको धूप के टाइम में पार्टी वार्टी नहीं करनी चाहिए, इवनिंग में कर लो पार्टी, या ड्रिंक करना is not good for health. वैसे ये है तो बिल्कुल सही, पर जो धमाल मस्ती जो बच्चों की महफिल चली हुई चल रही है उसके बीच में जाके आप बच्चों को परेशान कर रहे हैं, टोका टाकी कर रहे हैं, तो मतलब आपको अपने दिन याद आ रहे हैं, आप अपने दिनों को भूलना <laughs> नहीं चाहते हो, इसलिए उनको टोक टोक कर अपने दिन को याद कर ले रहे हैं। एक एक और रीज़न, जब आपको लगता है कि अरे छोड़ो ना, अब कौन, मुझे नए कपड़ों की ज़रूरत नहीं है, है ना इतने सारे, अब मेरे पैर तो कब्र में लटक गए, पता नहीं कब बुलावा आ जाए, इसलिए ज़्यादा कपड़े मुझे नहीं चाहिए, मुझे कोई नया कपड़ा वपड़ा नहीं चाहिए, मुझे दिवाली पे कोई नया कपड़ा नहीं पहनना। जब इस तरीके की फीलिंग्स आपके अंदर आने लगती हैं तो मान के चलिए कि आप हंड्रेड परसेंट बूढ़े हो ही गए हैं। फिर फ्रेंड्स, फूलों पर गुनगुनाते भंवरों को देखकर यदि आपको कोई रोमांटिक सॉन्ग नहीं याद आ रहा <laughs> तो भी मान लीजिए कि आप बूढ़े हो गए हैं। रेस्टोरेंट में खाना खा, जब खा, रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते हैं तो सब उस खाने की तारीफ़ करते हैं, पर आपके मुंह से एक भी शब्द उस खाने की तारीफ़ में नहीं निकल रहा है कि हाँ अच्छा है, कि टेस्टी है, कि सब्ज़ी अच्छी बनी है, कि नान अच्छी है, कि तंदूरी रोटी अच्छी है। नहीं, आपने कुछ भी नहीं बताया, बस समझ लीजिए आप बुढ़े हो गए हैं। और ये सारे रीज़न्स, जैसे कि बारिश हो रही है तो पकौड़े की जगह आपको छाता याद आता है कि जैसे बारिश हो रही तो यंग एज में तो हमें लगता है यार चाय पकौड़े खाए जाए, परंतु बुढ़ापे में छतरी की याद आ रही है कि कहीं भीग गए तो बीमार पड़ जाएंगे। कहीं से लस्सी पीने का न्योता मिल रहा है या आइसक्रीम खाने का न्योता मिल रहा है तो हम मना कर दे रहे हैं कि नहीं, हम लस्सी नहीं पियेंगे, आइसक्रीम नहीं खाएंगे, हमें ज़ुकाम हो जाएगा। ये भी एक आपका तरीका है ये जानने के लिए कि आप बूढ़े हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आप अपने शरीर के अनुसार ज़रूर चलिए। बारिश आ रही है, छाता ज़रूर पकड़िए, पर पकौड़ों को भी याद रखिए, उनको मत भूलिए। आइसक्रीम खाइए, पर you know मैं आपको एक बहुत बहुत अच्छी ट्रिक बताती हूँ। जब आप आइसक्रीम खाते हैं, आइसक्रीम खाने के तुरंत बाद आप प्लेन वाटर, जो पानी ठंडा ना हो, नॉर्मल वाटर पी लीजिए। हंड्रेड परसेंट आपका गला ख़राब नहीं होगा। ये तो मेरी आपको बिल्कुल पक्की वो है कि आपका गला बिल्कुल नहीं ख़राब होगा। तो आप कोल्ड ड्रिंक पीजिए, आप लस्सी पीजिए, आप आइसक्रीम खाइए, आप कुछ भी करिए, लिमिट में खाइए ना, अपनी बॉडी को ध्यान में रखकर खाइए। खुद को बूढ़ा मत होने दो फ्रेंड्स, हमेशा जवान बने रहो, बाहर से भी अंदर से भी। ओके फ्रेंड्स, मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो अपने फ्रेंड्स को कहिए कि वो मुझे देखें, मुझे लाइक करें, मुझे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। Radhe Krishna friends, see you soon.